हेलो फ्रेंड्स मैं प्रकाश आको फिर से बहुत स्वागत करता हूं टेक टाइम के एक फ्रेस और न्यू एपिसोड में अम इस वीडियो में ना जियो की बात करेंगे ना किसी और टॉपिक प्याद एक अंबॉक्सिंग करने जा रहे हैं और यह बहुत स्पेशल अंबॉक्स में अभी तक तो अबलेवल नहीं है अब शायद आ जाए बाद में लेकिन अभी तक तो इंट्या में अबलेवल नहीं है तो चलिए क्या स्पेशल है तो फ्रेंड्स मेरे हाथ में है शाओमी रेड़ी प्रो शाओमी का पहला डूल कैमरा सेटप वाला फोन 3GB 64GB वर्जन जि फाइट में पिक्सिलर कैमरा है स्पेसिफिकेशन ठीक से देखना होगा और 3GB RAM 64GB इंटर्नल सारे 4100 mh की बैटरी और सारे 5 इंच का स्क्रीन तो चलिए स्टार्ट करते हैं पैक आप देख सकते हैं एक ऐसा पैक में आया है और इसमें मुझे कॉस्टम ड्यूटी मुझे और इस पैक नाया है कॉस्टम आलों इसकी पूरी बैंड वजा दिया है तो चलिए इसकी अन्बॉक्सिंग करते हैं और इसका रिव्यू, गेमिंग रिव्यू, कैमरा रिव्यू सब देखेंगे और हो सकते है इसका गीववे भी हो जाए तो और जो पिछला गीववे हुआ तो फ्रेंड उसका रिजल्ट शायद कल में एनाउंस कर दूंगा तो तो फ्रेंड जाजा की देख सकते हैं मेरे हाथ में है यह बॉक्स और बॉक्स की हालत बहुत खराब रसी से बांदा गया है और यहां पे देख सकते हैं आपको इसका बिल मिल जाएगा जो मुझे कॉस् और सौ रुपे का मुझे पोस्टल चार्ट यानि टोडल पच्छी सो चौंदीस रुपे और यह मुझे कॉलकाता कस्टम से मुझे क्लियर करवाना पड़ा खुद तो और मैंने इसको दो तारी कॉडर किया था छे को शिपिंग हुई 11 को इंडिया आ गया पंद्र को कस्टम चार दी मुझे कॉस्टम में जाके दौडोडना पड़ा हाँ सुंध हे निया एक लागज मुझे इसको ने बौतल क्लियर हुआ और नहां पर देख सकते हैं लाग Church पतर किया जिए तो को कॉट लेते हैस टान टान तो यह मीन हम लोगों ने काट लिया और तो फ्रेंट्स जैसा कि देख सकते हैं यह है शाओमी רडमी प्रो, डेकाफ़ प्रोसेसर, और बहुत-बहुत ठाइट पैकिंग किया गया, आसा अमने कि तो इसको अराम से महल लेगा, तो देख सकते हैं फ्रेंट्स यह है शाओमी का लेद्मी प्रो, दो डूल कैमरा सेट अप के साथ आया है 3GB, 64GB और Helio का X25 प्रोसेसर 4050 इमिच की बैटरी, ओलर्ड स्क्रीन तो हम इसको साइड में रखते हैं और इसको आपन करते हैं टान टान ब्यूटी, वाव ब्यूटी क्या फोन है और फोन के अगर हम लुक की बात करें फ्रेंज हो तो जासे की देख सकते हैं यह ब्लाक कलर में है सामने यह फिंगर प्रिंट स्कानर और तीछे पर मेटालिक लुक, ग्रे कलर का है दो-दो क्यामरा है यहां पर देख सकते हैं यह 13 मिया पिक्सल का यह 5 मिया पिक्सल का माई का लोगो नीचे में देख सकते हैं तो यह एक स्पीकर है यह माईक है और एक टाइप सी पोड सामने में एक 3.5 mm jack, noise cancellation, secondary mic और यह है IR blaster आपका जो भी आप अप्लिकेशन्स जो यूज करते हैं टीवी, सेटप बॉक्स तो एक बड़ फिर से लेखिए यह इसका dual tone LED flash और अगर बॉक्स में हम बात करते हैं इसमें दुछरे contents की तो हमें आपे क्या मिलका है तो सबसे पहले फ्रेंट्स एक user manual जो की हमारे किसी काम की नहीं है एक USB USB Type-C port और यह चाइना का adapter पता नहीं मैं इंडिया में इसको में कैसे यूज कर पाऊंगा और अगर हम इसकी rating की बात करें फ्रेंट्स तो यहां पर देख सकते हैं पांच वोल्ट दो एंपियर का यह charger है तो कोई बात नहीं में बस रेंट्मी का प्रणा charger है और बॉक्स में कुछ नहीं है बॉक्स में बस यह आपको फोन charger यह आपको एक user manual बस आपको यहीं मिलता है और इसमें आपको कुछ नहीं मिलता तो आप फोन को चलिए हमने सेट अप कर लगता है तो फेंड्स जैसे की देख सकते हैं हमने इसको सेट अप कर लिया है और यह इसका बैक कैमेरा है यहां पे आपका USB Type-C पोर्ट और एक माइक और एक स्कीकर पूरा फुल मेटालिक बॉड़ी दो दो कैमेरा बहुत मजा रहा है इसमें आपको MIUI आपको 8 मिल जाता है हम आपको दिखा दे रहे हैं अब आउट फोन में मी वाइबर्शन यहां पे एट मिलता है और इसमें आपको डेका कोर आपको सिगी मिल जाता है तीन जीवी की रैम जिसमें से आपका भी 56 जीवी आपका खाली है और एंड्रोइड यह 6.0 पे चलता है मार्श मैलो तो यह है और इसमें आपका फ्रेंट में जो यह होंम बटन है इसमें आपका यह है स्कैन जाल खूल कर दिखा देते हैं इसमें नहीं जा रहा है क्या रहा है यह नहीं जा रहा है तो वह थो वह च बहुत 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 अच्छी बात है बोल्टी अराम से जिसमें जिए यूज कर सकते हैं यहां पर आपका देख सकते हैं बैकलिक लिडी जो जल रहा है यानि कि हलका हलका यह भी भाइबरेट कर रहा है और स्क्रीन क्वालिटी बहुत बहुत अच्छी है कैमरा मैं अभी कुछ नहीं कह सकता भी इसका रिव्यू आने पर पता चलेगा तो अभी वीडियो में बस इतना ही फिर मिलेंगे जैहन पना